हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Govt Exams Adda में। बहुत सारे बच्चे सीबीएसई के Term 2 Exam की डेट्स जाना चाह रहे हैं और चाह रहे हैं कि शेड्यूल पता चल जाए तो उस हिसाब से हम अपनी पढ़ाई करें, प्लानिंग करें और अपने शेड्यूल को चेंज कर लें। अब बच्चों अभी हमें भी नहीं पता है, लेकिन ये सुनने में आ रहा है कि फरवरी के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आपको आपका Time Table मिल जाएगा। तो तब तक के लिए थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए और अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। हालांकि बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर हमें गाइड कर दीजिए कि किस तरीके से पढ़ाई हमको करनी चाहिए, और बात भी आपकी सही है बच्चों। आप में से ज़्यादातर बच्चे जो रेगुलर हैं वो अपने स्कूल नहीं जा रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस चल रही होंगी या तो आप घर पे रह करके पढ़ रहे होंगे। ऐसे ही बहुत सारे बच्चे, लाखों की संख्या में बच्चे हैं जो इम्प्रूवमेंट, प्राइवेट और Compartment का फॉर्म जिन्होंने भर रखा है या एडिशनल सब्जेक्ट का फॉर्म भर रखा है, वो जानना चाह रहे हैं कि किस तरीके से हम पढ़ाई करें, कम से कम कितनी देर पढ़ना चाहिए। तो अगर आप ये जानना चाह रहे हैं तो ये वीडियो आपके काम की है और इसको आप स्किप मत करिएगा। बच्चों जो आपकी पढ़ाई होती है उस पढ़ाई को कम से कम तीन भागों में बांट करके करना चाहिए। पहला हिस्सा जिसमें आप नई टॉपिक्स पढ़ रहे हों, यहाँ पर हमने एक जनरल Time Table बनाया हुआ है जिसमें तीन सब्जेक्ट हमने माना है कि तीन सब्जेक्ट आपको टफ लगते हैं जिसमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। बाकी दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जो इन तीनों सब्जेक्ट के बीच में कभी भी आप थोड़ा दस बीस मिनट आधे घंटे देख लेंगे तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक जनरल सा Time Table बनाया हुआ है, उसकी पूरी पिक मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको देख लीजिए और समझ लीजिए कि किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। शुरुआत के, शुरुआत में सुबह जब आप सो करके उठते हैं उसके बाद की जो पढ़ाई होती है उसमें हमेशा आपको नई टॉपिक्स पढ़नी चाहिए। वो नई टॉपिक्स जो अभी तक आपने नहीं पढ़ी हैं या आप सिलेबस आपका कवर नहीं हुआ है, उसमें नई चीज़ों को शामिल करना चाहिए और उन टॉपिक्स को पहले से प्लान कर लीजिए कि इतने टॉपिक आज हम पढ़ेंगे और उसको पढ़ लीजिए। उसके बाद में बच्चों जब आप सेकंड शिफ्ट में बैठेंगे पढ़ने, सेकंड शिफ्ट हमने यहाँ पे बनाया हुआ है, इस सेकंड शिफ्ट को देख लीजिए। सेकंड शिफ्ट में जब आप बैठेंगे तो जो आपने कल पढ़ा था या कल के पहले पढ़ा था और जो आज आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करेंगे आधे टाइम तक। सेकंड शिफ्ट का हाफ टाइम आप यूज़ करेंगे रिवीजन करने में और उसके बाद में जो हाफ टाइम बचेगा सेकंड शिफ्ट का उसमें आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और एक्सरसाइजेस करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए।
Academy Prodigy the biggest scholarship test twenty third जनवरी को ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है for class seven to twelfth IIT JEE NEET UG students के लिए। ये एक घंटे का फ्री मॉक टेस्ट ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी तथा सिक्स्थ और थर्टीन फरवरी को भी कंडक्ट होगा। इसमें सभी पार्टिसिपेंट्स को मौका मिलेगा स्कॉलरशिप और मैकबुक, आईफोन, अमेजॉन इको जैसे एक्साइटिंग रिवार्ड्स जीतने का। साथ ही आप एजुकेशन फॉर लाइफ भी जीत सकते हैं, जिसमें आपको बीस लाख तक का कॉलेज ग्रांट मिलेगा आपके ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। एजुकेशन फॉर लाइफ ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टीन फरवरी को होने वाले टेस्ट पर ही वैलिड होगा। Detailed score card and video solution analysis भी अवेलेबल होगा आफ्टर द टेस्ट. इससे आप अपनी रैंक और अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
30 मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। साथ ही अनअकैडमी लाया है लिमिटेड पीरियड ऑफर, 12 मंथ्स और वेब के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 3 मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ्स और वेब के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 6 मंथ का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक दिए हुए हैं, मेरा कोड जी ई ए यूज करके एनरोल करें फ्री में। इतना ही नहीं, इस कोड से आप कोई भी सब्सक्रिप्शन बाई कर सकते हैं 10% ऑफ पर। सो लर्नर्स अनअकैडमी के साथ लेट्स क्रैक इट.
क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस नहीं करेंगे तो आपको ये नहीं पता चल पाएगा कि क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है और इसका आंसर हमें कैसे लिखना है। उसके बाद में आता है तीसरा शिफ्ट। तीसरे शिफ्ट में आपको बस कुछ भी जो आपके मन में आए पलटते जाइए, पलटते जाइए। एक घंटे की शिफ्ट होती है रात में और मैंने यहाँ पर 10 बजे से 11 बजे तक का टाइम यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख लीजिए। ये टाइम जो होता है ये हमने मिसलेनियस लिखा है। मिसलेनियस इसलिए क्योंकि जो चीज़ आपको लगता है कि पूरे दिन में हमने कैच नहीं की या हमारा भूल गया या छूट गया या कोई भी ऐसी चीज़ है, उसको आप पन्ने पलटते जाइए, या जो भी आपने दिन भर में पढ़ा है पन्ना पलट पलट के पलट पलट के देखते जाइए। जो आपने एक्सरसाइजेस की हैं, जो आपने रिवीजन किया है, पलट के देखते जाइए। इससे रात में आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि इतनी पढ़ाई हमने की है। आपको गिल्ट फील नहीं होगा और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप पढ़ नहीं रहे हो। ज़्यादातर बच्चे पढ़ते हैं, उनको ये एहसास ही नहीं होता कि पढ़ नहीं रहे हैं, पढ़ रहे हैं, और वो डरे रहते हैं कि हमारा तो फील ही नहीं हो रहा है कि पढ़ाई हो रही, तैयारी हो रही है, और इसी चक्कर में इतने डर जाते हैं कि वो अपना कॉन्फिडेंस लूज़ कर देते हैं। तो शाम के एक घंटे तक कम से कम सारे पन्ने पलट के ज़रूर देखिए और अपने आप को ये बताइए कि इतने देर आपने ढंग से पढ़ाई की है और आपके अंदर सेटिस्फैक्शन का आना बहुत ज़रूरी है। इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा और आपको परीक्षा से डर नहीं लगेगा। ये काम बहुत ज़रूरी है बच्चों। तो डेली कुछ नया पढ़िए। नया पढ़ने के बाद में जो पहले पढ़ा था या आज पढ़ा है उसको रिवाइज कीजिए, और तीसरा एक्सरसाइज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना मत भूलिए। अगर इस पैटर्न को आप फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आप सफलता जरूर प्राप्त करेंगे, चाहे प्राइवेट कैंडिडेट हो, इंप्रूवमेंट एग्जाम दे रहे हो या फिर Compartment की परीक्षा आपको देनी हो। अगर बच्चों आप रेगुलर हैं तो भी आपको ये पैटर्न काफ़ी हेल्प कर सकता है और इसकी मदद से आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। आपको ये पैटर्न कैसा लगा और आप इसे फॉलो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और बच्चों अगर आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, कोई प्रॉपर तरीके से गाइड करने वाला नहीं है, आपको ऐसा लगता है कि अगर आपको ढंग का गाइडेंस मिल जाए तो आप ये परीक्षा क्रैक कर ले जाएंगे, आपको कोई ये बताने वाला नहीं है कि परीक्षा में लिखा कैसे जाता है, अपने आप को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, तो भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपको ये लगता है कि आप बहुत पढ़ रहे हो फिर भी आपको डर लग रहा है, आपको सेटिस्फैक्शन नहीं हो रहा है, तो आप हमसे जुड़ सकते हो। अगर आपको ये लगता है कि इम्पोर्टेंट क्या है, क्या छोड़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए और एग्जाम की तैयारी ढंग से कैसी करनी चाहिए, नोट्स आपके पास नहीं है, तो आपको हमसे जुड़ जाना चाहिए। हमारा सपोर्ट ग्रुप है और उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
बाकी उम्मीद करता हूं कि आपकी पढ़ाई ढंग से चल रही होगी। एक और बात मैं आपसे बता दूं बच्चों, अगर आपने ठान लिया है तो आप ज़रूर सफल होंगे। और इस बार अगर आप प्राइवेट इंप्रूवमेंट और Compartment Exam के स्टूडेंट हैं तो जिस सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल 30 का है उसमें आपको 12 मार्क्स लाने हैं पास होने के लिए। जिसमें प्रैक्टिकल नहीं है, इंटरनल असेसमेंट है 20 मार्क्स का, उसमें आपको 14 मार्क्स लाने हैं पास होने के लिए। तो कम से कम इतना टारगेट बनाइए। अगर आपको 12 मार्क्स चाहिए तो 16 या 18 का टारगेट बना करके चलिए। अगर आपको 14 मार्क्स चाहिए तो 20 का टारगेट बना करके चलिए और निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे। अगर लक्ष्य बड़ा रखेंगे तो छोटे लक्ष्य आपको जरूर हासिल होंगे। चलते चलते आप सभी के एग्जाम के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाइयाँ। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.